दोस्तों, जुलाई ख़त्म होने वाला है और मौसम काफ़ी सुहावना हो गया है। और आज के वीडियो में हम यही देखेंगे कि ऐसे कौन-कौन से flowering plant है जो हमें सर्दियों तक भर भर के फूल देंगे, ढेरों फूल देंगे। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं रश्मि स्वागत करती हूँ आप सबका Nirmay's garden में। सबसे पहला जो पौधा है तो वो है अपराजिता। अपराजिता को शंखपुष्पी या नीलकंठ के नाम से भी जाना जाता है। इसमें blue colour, pink colour, white colour, बहुत सारे कलर मिलते हैं और इसमें सिंगल पेटल, डबल पेटल जैसे कॉम्बिनेशन भी होते हैं। और जो डबल पेटल का फूल है वो वाकई बहुत खूबसूरत दिखता है। और अब से ये बहुत ही अच्छे से बारिश में ये बहुत अच्छे से ग्रो होता है, वो उसकी ग्रोथ भी दुगनी हो जाती है। तो आप ऊपर से उसे थोड़ा-थोड़ा पिंच करते रहे तो वो बहुत ही घना हो जाएगा और जितना घना होगा उतना ही उसमें अच्छे से फ्लावरिंग होगी। तो आपको ये सर्दियों तक ढेरों फूल देंगे, तो आप अपराजिता को अवश्य ग्रो कीजिए। फिर जो दूसरा पौधा है वो है hibiscus का। hibiscus का भी जो प्लांट है वो अभी बहुत अच्छी तरह से इस बारिश में ग्रो होगा। इसमें भी नई नई कलियां निकलती हैं और प्लांट में इसमें बहुत सारे कलर कॉम्बिनेशन भी आते हैं। देसी वैरायटी आती है, हाइब्रिड वैरायटी आती है। जैसे ये देखिए, ये डबल पेटल का है, मल्टी पेटल का है, डबल पेटल तो नहीं, मल्टी पेटल का पिंक कलर का फ्लावर है और इसमें भी फ्लावरिंग अब स्टार्ट हो चुकी है। तो अगस्त से ही इसमें फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाती है, तो ये सर्दियों तक, वैसे तो पूरे साल ये फ्लावरिंग करता है, लेकिन अब जैसे ही मौसम थोड़ा मॉडरेट होता है तो इसमें अच्छे से फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाती है। तो आप hibiscus को भी इस वक्त अपने गार्डन में ऐड कर सकते हो। उसके बाद ये अलामंडा बुश है, इसको भी आप इस वक्त अपने गार्डन में ऐड कीजिए। जैसे ही थोड़ी सी धूप ज़्यादा निकलेगी तो इसमें भी बहुत अच्छे तरह अच्छी तरह से इसमें भी फ्लावरिंग होगी। उसके बाद ये जो आप देख रहे हो ये हरश्रृंगार का पौधा है, जिसे पारिजात भी कहा जाता है। कहा जाता है कि ये पौधा पारिजात है, मधुकामिनी है और अपराजिता, ये तीनों पौधे स्वर्ग से आए हुए हैं। इसमें भी अभी इसमें फ्लावरिंग स्टार्ट होगी। इसमें बहुत ही अच्छे खुशबूदार वाइट कलर के फ्लावर खिलते हैं और उसकी डंडी जो होती है वो ऑरेंज कलर की होती है, तो दिखने में बहुत खूबसूरत लगती है। और ये शाम को खिलते हैं और सुबह जब देखती है तो इसकी जो फ्लावर है वो झड़ जाते हैं। उसी तरह से ये रात रानी का प्लांट है, इसमें भी अब बहुत तेज़ी से ग्रोथ शुरू हो जाएगी और इसमें भी बहुत अच्छी तरह से फ्लावरिंग होगी। तो इसे भी आप इस वक्त अपने गार्डन में ऐड कर सकते हो। रात रानी का पौधा भी बहुत अच्छी तरह से फ्लावरिंग करता है। इसी तरह से ये डबल चांदनी का पौधा है, इसमें भी सिंगल पेटल, डबल पेटल दोनों वैरायटी आती है। वाइट कलर के इसमें फ्लावर खिलते हैं।
सर्दी के दो महीने छोड़ के पूरे साल इसमें इसी तरह से हैवी फ्लावरिंग होती है और गर्मी और बरसात में तो इसमें गुच्छों में फूल आते हैं तो तब ये पूरा पौधा सफ़ेद रंग का हो जाता है तो दिखने में बहुत खूबसूरत लगता है। इस वक्त आप इसे कटिंग से भी बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हो तो चांदनी या डबल चांदनी जो भी पौधा आप लगाना चाहते हो इस वक्त आप लगा सकते हो। इसमें एक और वैरायटी आती है जिसे ब्लू तगर बोलते हैं। इसके फूल भी इस तरह से पिंक कलर के आते हैं। ये एक चांदनी की वैरायटी है। तो देखिए कितने खूबसूरत इसके फूल खिलते हैं। ये भी इस तरह से पूरे साल सर्दियों के महीने छोड़ के पूरे साल इसमें फूल खिलते हैं। तो इसे भी आप इस वक्त अपने गार्डन में ऐड कर सकते हो। उसके बाद आप इस वक्त कनेर या oleander और कनेर की कोई भी वैरायटी आप लगा सकते हो, हाइब्रिड लगा लो चाहे देसी लगा लो, बहुत अच्छी तरह से इस वक्त ये फ्लावरिंग करते हैं। जैसे ही थोड़ा सा टेम्परेचर मॉडरेट होता है तो इसमें कलियां बनने लगती है और बहुत अच्छी तरह से ये बिना किसी केयर के चलने वाला बहुत अच्छा फ्लावर flowering plant है। तो इसे भी आप अपने गार्डन में ज़रूर ऐड कीजिए। इसमें भी सिंगल पेटल डबल पेटल आता है, बहुत सारे कलर भी मिल जाते हैं। तो कोई भी कलर ले लीजिए, कोई भी वैरायटी ले लीजिए, नवंबर तक ये बहुत अच्छी तरह से फ्लावरिंग करेंगे। फिर ये नागचंपा भी आप इस वक्त अपने गार्डन में लगा सकते हो। पूरे समर तो ये फूल देता ही है, लेकिन इस वक्त भी इसमें बहुत अच्छी तरह से फ्लावरिंग होती है। देखिए इसके जो फूलों का साइज़ है वो भी इस वक्त बढ़ जाता है, जबकि इसके जो पत्ते होते हैं वो नाक के फन की तरह होते हैं, इसलिए इसे नागचंपा बोलते हैं। तो इसे भी आप इस वक्त अपने गार्डन में लगा सकते हो। इसे आप इस वक्त कटिंग से भी तैयार कर सकते हो। इसी तरह से चंपा को भी आप अपने गार्डन में इस वक्त ऐड कर लीजिए। चंपा भी बहुत अच्छी तरह से फ्लावरिंग करेगा। चंपा के इस वक्त आप कटिंग भी लगा सकते हो, लेकिन उसमें फ्लावर नेक्स्ट ईयर ही आएंगे। फिर ये समर वर्बिना का प्लांट है। मेरे पास इसका बहुत बड़ा प्लांट था, लेकिन इस समर में बहुत तेज़ गर्मी की वजह से धीरे धीरे वो प्लांट ख़त्म हो गया कि लेकिन बारिश आते आते थोड़ी सी मेरे पास इसकी ब्रांचेस बची हुई थी, तो मैंने इसमें सारी कटिंग लगा दी और देखिए सारी कटिंग लग गई है और इसमें फूल भी आना स्टार्ट हो गया है। तो इसे भी आप इस वक्त अपने गार्डन में लगा सकते हो, जो अक्टूबर नवंबर तक आपको फूल देगा। ये समर वर्बिना की वैरायटी है, जबकि जो विंटर में वर्बिना आता है वो अलग आता है। फिर अभी इस वक्त आप purslane पोटुलाका इस वक्त आप अपने गार्डन में ऐड कर लीजिए। बहुत अच्छे से इसमें अभी नवंबर तक इसमें बहुत ढेर सारे इसमें फूल खिलेंगे। जितने गर्मियों में नहीं खिले होंगे उतने ये बारिश में खिलते हैं। तो इसे भी आप इस वक्त अपने गार्डन में ऐड कर सकते हो।
और ये जो देसी वैरायटी के जो पोर्टुलाका या purslane होते हैं, वो एक बार आप अपने गार्डन में ले आओ, फिर वो आपको, आपके गार्डन को छोड़ के कभी नहीं जाएंगे। इसकी छोटी से छोटी कटिंग भी रहती है। जब भी आप लगाते हो तो सर्दियों में थोड़ा सा ये डॉर्मेंट होता है, लेकिन सर्दियों में भी ये प्लांट ख़त्म नहीं होता। और जैसे ही थोड़ी सी गर्मी बढ़ती है तो तुरंत ये प्लांट ग्रो होने लगता है। तो ये आपको नवंबर तक फ्लावरिंग देते रहेंगे। फिर ये एक प्लांट है, क्लेमेटिस है, क्लेमेटिस का पौधा है, जिसे ये बेलनुमा पौधा है। इसमें इस तरह से वाइट कलर के फ्लावर खिलते हैं। ये भी समर का ही पौधा है, लेकिन इसमें भी अक्टूबर नवंबर तक बहुत आसानी से इसमें भी फूल खिलते रहते हैं। जब मैं ये प्लांट लाई थी तो ये बहुत छोटा सा प्लांट था, समर में मुझे इसने फूल नहीं दिए, लेकिन देखिए अभी इसमें कितनी सारी कलियां आई हैं और फूल भी खिलने लगे हैं। और लास्ट में जो पौधा शेयर कर रही हूँ वो है सदाबहार का। सदाबहार यानी सदा आपके गार्डन में रहने वाला पौधा। इसमें भी हाइब्रिड वैरायटी आती है, देसी वैरायटी आती है। इसे आप बीज से भी लगा सकते हो, कटिंग से भी लगा सकते हो, लेकिन इस वक्त ये बहुत अच्छे तरह से फ्लावरिंग करेगा। इसकी जो देसी वैरायटी आती है वो बहुत ही हार्डी होती है, उसे किसी भी मिट्टी में लगा लीजिए और बहुत अच्छी तरह से ग्रो हो जाती है। लेकिन ये जो हाइब्रिड वैरायटी है वो थोड़ी सी सेंसिटिव होती है, इसे आप बारिश के पानी से बचा के रखिए। हाँ, इसकी जड़ों में आप बारिश का पानी दीजिए, लेकिन खुली बारिश में इसे आप मत रखिए। और हो सके तो इस इस वक्त आप इसे लाने की बजाय थोड़ा सा इंतज़ार कीजिए, जब सर्दियाँ स्टार्ट हो जाए उस वक्त आप इसकी जो हाइब्रिड वैरायटी है वो लेके आए। लेकिन इस वक्त आप देसी वैरायटी के सदाबहार लगाइए, बहुत अच्छी तरह से वो आपको फूल देंगे। तो इस वक्त आप विंका को भी अपने गार्डन में ऐड कर सकते हो। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक कमेंट शेयर कीजिए और चैनल पर पहली बार आया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब किए बिना मत जाइए। Thank you.